घर और किचन एक ऐसी जगा है जहां हमारा बहुत सारा टाइम जाता है लेकिन अगर हम जानते हैं कुछ ऐसी टिप्स को कुछ ऐसे हैक्स को जो हमारा काम आसान कर दे ऐसी जगा पर यानि किचन में या फिर घर में तो हमारी जिंदगी आसान हो जाती है तो आज ऐसे ही कुछ टिप्स हैक्स में आपके साथ शेयर करूंगी कई बार ऐसा होता है कि जो हम डोसा बनाते हैं वो क्रिस्पी नहीं बनता अगर आपका डोसा भी क्रिस्पी नहीं बनता है तो आप उसमें इस बार जब भी बैटर बनाए तो दो चम्मच आप जरूर से एड़ कीजेगा सूजी की और उसके बाद जो बैटर है आप उसे फर्मेंटेशन के लिए छोड़ते इसके बाद आप जब भी डोसा बनाएंगे तो कभी ऐसा नहीं होगा कि आपका जो डोसा है वह बहुत अच्छे से क्रिस्पी ना बने तो अगली बार जब भी डोसा बनाएं तो उसमें आप सूजी को एड़ करना बिलकुल मत भूलिएगा पनीर जब भी हम लाते हैं तो कई बार वह बची जाता है उसमें एक अजीब सी स्मेल हो जाती है अगर आप चाहते हैं आपके पनीर में इसमेल ना हो तो उसे हमेशा आप पानी से फुल करके रखे और इस पानी को आप डेली चेंज करें जिस कड़ाई में हम पूरी बनाते हैं हमेशा उसकी हालत कुछ ऐसे ही हो जाती है अगर आप इसे रगणने बैठेंगे तो ये बहुत जादा आपका टाइम कंस्यूम करेगी तो आप जब भी पूरी की कड़ाई को साफ करें तो देखें हमेशा गरम पानी में आप थोड़ा सा विनेगर एड़ कीजिए उसके बाद आप इसको इसमें डिप करके छोड़ दीजे कम से कम एक घंटे के लिए ये कड़ाई पर ही यूज नहीं करना है आपको आप हर उस परतन पे इस टिप को इस्तमाल कर सकते हैं अप्लाई कर सकते हैं जिसमें भी आपको लगता है कि ओयल से वो जल गई है और आपका बहुत जादा टाइम लेने वाली है तो एक घंटे के बाद जब आप इससे निकाल कर इस तरह से साफ करेंगे तो देखें आप देखेंगे कि बिल्कुल हलका सा आप इससे रब करेंगे और इसकी जितनी भी गंदगी है वो साफ हो जाएगे ये बिल्कुल मैं सोचेगा कि मैं आपको देखाने के लिए ऐसा कर रही हूँ देखे बिल्कुल हलके से आप मैं जूना लगा रही हूँ और ये साफ हो रही है आप अराम से इसे अपना सकते हैं, ट्राइ कर सकते हैं और आप देखेंगे कि आपका घंटों का काम मिन्टों में हो जाएगा तो अगले बार अपनी मेहनत को बेकार करने की जरूत नहीं है आप इस टाइम को दे सकते हैं अपने बच्चों को फैमिली को और देखें कढ़ाई एकदम चमक गई है वो भी बिल्कुल लेस एफर्ट से अगर मेरी तरह आप भी अपने जो बदाम हैं उन्हें रात को भी गोना भूल जाते हैं तो गवराईए मत अगर आप मेरी तरह इन्हें भूल गए हो तो देखें जब भी आपको खाने का मन हो यानि आपको बदाम खाने हैं बच्चों को देने हैं तो उससे आप 5-10 मिंट पहले गरम पानी में इन्हें डिप करके छोड़ दीजे और 5-10 मिंट के बाद जब आप इन्हें छीलेंगे तो इनका जो छिलका है वो एकदम सौफ्ट हो जाएगा और आपको पूरी राद बदाम को भीगोने की ज़रुत नहीं है तो अगर अगली बार आप भूल जाएं तो आप इस टिप को फोलो कर सकते हैं जब भी हम कोई पकवान बनाते हैं तो देखिए गैस स्टूब पर इस तरह से जो तेल है वो गिड़ना एक नेचरल बात होती है और ऐसा ही नहीं है कि आप इसे गैस स्टूब पर ही देखें तरा कहीं पर भी गिर सकता है किसी भी सर्फेस में गिर सकता है तो अगर इस तरह से कहीं तेल गिर गया है तो उसे आप डिरेक्ट कपड़े से साफ मत कीजिए क्योंकि इसे कपड़े का बहुत ज़्यादा वेस्टिज होता है आप उसके उपर इस तरह से हलका हलका सा जो गेहूं का आटा होता है उसे चिड़क दीजिए और देखें बिल्कुल ऐसा नहीं है कि आप इसे चिड़क रही हैं तो ये वेस्ट होने वाला है उसके बाद आप इसे ऐसे हातों से रब करेंगे तो आप देखेंगे कि बिल्कुल भी मैनत नहीं करनी पड़ी है नहीं तो टिशू पेपर या फिर कपड़े खराब हुए है और हमारा जो सरफेस है वो एकदम क्लीन हो गया है ये जो आटा है इसे आप दे सकते हैं किसी जानवर को या फिर आप इसे चीटियों को भी दे सकते हैं तो इस तरह से हमारी कोई भी चीज खराब नहीं होगी उपर से हमारा जो काम है वो भी आसान हो जाएगा तो देखें हलका सा मैने इसे आटे को अच्छे से रब किया था इसके उपर और उसके बाद जो गैस स्टोप है वो कितना अच्छे से क्लीन हो गया है मिक्सल जार को हम सब अंदर से बहुत अच्छे से चमका के रखते हैं लेकिन अगर आप इसको पलट के देखेंगे तो आप देखेंगे कि अंदर के साइड बहुत ज़्यादा गंदगी जमा रहती है अगर आप इसको विकली साफ नहीं करेंगे तो यह बहुत सारी बिमारिया लेकर आती है तो देखें जब भी आपको जार को अंदर से इस तरह से क्लीन करना हो तो आप उसमें थोड़ा सा गरम पानी भरिये उसमें एड़ कीजे आप वाइट विनेगर की और उसमें उसके बाद एड़ करना है आपको खाने वाला सोडा जिसे हम बेकिंग में यूज करते हैं जो हमारे मिक्सर जार है इसको क्लीन करने की एक सेपरेट विडियो मेरे चैनल पर अल्रेडी है उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी आप चाहें तो उसे जरूर से चेकाउट कीजेगा गर के सामानों से ही हम इने बहुत अच्छे से साफ कर सकते हैं देखें उसके बाद मैंने खराब सा टूथ ब्रश लिया है और इससे जब आप इसको साफ करेंगे तो आप देखेंगे कि जो जार पहले अच्छे से क्लीन नहीं हो रहा था वो इसली क्लीन हो गया आप चाहें तो इसको आप बहुत अच्छे से खोल के भी वीकली क्लीन कर सकते हैं देखे कि अंदर की तरफ कितनी जादा गंदगी है इसको आप अच्छे से अप क्लीन करेंगे तो यह और जल्दी साफ हो जाएगी तो इस तरह से जार को अगली बार आप जरूर से साफ कीजेगा और कम से कम आप इसे वीकली जरूर से साफ कीजिए क्योंकि इसके अंदर जो हमारी स्पून होल्डर होते हैं अगर आप उन्हें गौर से देखेंगे तो आप देखेंगे कि अंदर की तरफ उसमें धीर सारी गंदगी जमा हो गई है इनको आप वीकली जरूर से क्लीन कीजेगा देखे जिस पानी को मैंने यूज किया था कढ़ाई के लिए मैं यहा आप अपने बतन साफ करते हैं या फिर टूथ ब्रेश की हर्प से साफ कर सकते हैं बहुत आसानी से इनकी सारी गंदगी चली जाती है और आप इस बात का ख्याल रखेगा कि कम से कम हफते में एक बार आपके जो स्पून होल्डर है उन्हें जरूर से साफ करें घर की जो दर सरसों का तेल डाल सकते हैं या फिर मेरी तरह इस तरह मशीन के ओईल का यूज कर सकते हैं और आवाज बिल्कुल नहीं आएगी जब भी हम बनाते हैं तो वह बहुत जादा टाइम लेता है गलने में तो अगर आप इस पार दल्या बनाने की सोच रहे हैं तो बस बनाने से भीगो दीजिएगा गरम पानी में आप देखेंगे कि 5-10 मिन्ट तक भीगने के बाद ही वह बहुत अच्छे से फूल गया है और इससे आपका टाइम भी बचेगा और आपकी गैस भी बचेगी तो इस बार जब दल्या बनाएं तो इस टिप को जरूर से फोलो कीजिएगा तो दोस्तों आज के लिए था इतना ही अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक कीजिएगा शेर कीजिएगा अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस पात की देरी है जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाजू में ज थैंक यू और बबाई